नमस्कार दोस्तों, मैं किशन स्वागत करता हूं आपका अपने टेक्निकल सीपी यूट्यूब चैनल में। दोस्तों कैसे हो आप सब? दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप Airtel Payments bank में जीरो बैलेंस खाता खोलना चाहते हैं बिना एक भी रुपया दिए, और आपको साथ में आपको debit card, virtual debit card, physical debit card, सारा चीज़ जो भी एक बैंक के द्वारा हमें मिलता है, वो मैं आपको Airtel Payments bank के बारे में आपको बताऊंगा कि आप कैसे घर बैठे मोबाइल के माध्यम से जीरो बैलेंस खाता खोलेंगे पाँच से दस मिनट के अंदर। तो पूरी बातें इस वीडियो में आपको मिलने वाली है, एक भी पैसा आपका लगने नहीं वाला है, बस आपको पाँच से दस मिनट हमको देना है। पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपको क्या करना है और घर बैठे कैसे Airtel Payments bank में फ्री में जीरो बैलेंस खाता खोलना है। तो आज की वीडियो में यही टॉपिक, यही कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाला हूँ। सो प्लीज़ वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अगर हमारे चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा, क्योंकि जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे आपके पास कोई नोटिफिकेशन नहीं जाएगा और आप उसका लाभ नहीं उठा पाएंगे। तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय वेस्ट न करते हुए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों पेमेंट्स बैंक को लेकर इंडिया में काफ़ी ऐसी पेमेंट्स बैंक आ गई हैं, प्राइवेट से लेकर सरकारी तक। जैसे आपको मालूम है कि Airtel Payments bank जो कि एक तत्काल में अकाउंट खोल के दे रहा है, जियो पेमेंट्स बैंक है जो भी वो तत्काल में आपको अकाउंट खोल के दे रहा है और आप उसका लेन देन कर पा रहे हैं। एन पेमेंट बैंक जो कि एक सरकारी पेमेंट्स बैंक है, साथ ही फिनो पेमेंट्स बैंक है, साथ में कई ऐसे बैंक हैं जो इस समय वर्तमान में इंडिया में खाता खोल रही है और काफ़ी यूजर इससे जुड़े हुए हैं। इन सभी प्लेटफॉर्म से काफ़ी दर्शक जुड़े हुए हैं और सब कोई इसका लाभ भी उठा रहा है। इसी तरह आज के इस वीडियो में मैं आपको Airtel Payments bank का जो भी होने वाला है कि हम जीरो बैलेंस का खाता, ऐसा नहीं है कि हम पैसा दे के खोलेंगे, बिल्कुल zero balance, no minimum balance charge. इसमें अगर आप जीरो पैसा भी रखते हो तो आपको अकाउंट से एक भी पैसा नहीं कटेगा। पूरी बातें स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या आपको मिलेगा, कौन कौन सी सुविधा मिलेगी, internet banking, debit card, physical debit card, chequebook वगैरह मिलेगा या नहीं मिलेगा, कितना पैसा लगेगा, पूरी बातें आपको मिलेगी और बिल्कुल जीरो बैलेंस मिलेगा और जीरो पैसा लगने वाला। ये मैं आपको वीडियो को पहले बता दे रहा हूँ, नहीं तो आप कहोगे सर बाद में वीडियो के बाद में आप बता रहे हैं पैसा लगेगा तो अच्छा नहीं लगता है। तो इस वीडियो को शुरुआत में ही आपको बता रहा हूँ कि ये खाता बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट खुलने वाला है, जीरो बैलेंस का खाता खुलने वाला है। तो आइए ज़्यादा समय मैं नहीं लूँगा, जो भी स्टेप होने वाले हैं आपको अपने मोबाइल ले लेना है, आपको अपना एंड्रॉयड मोबाइल, और जो जो स्टेप मैं बता रहा हूँ वो आपको करना है, क्योंकि मैंने अपना अकाउंट जिस जिस स्टेप्स के खोल के रखा हुआ है, जो मुझे स्टेप्स आया था जब मैं Airtel Payments bank में खाता खोल रहा था, तो मुझे जो जो प्रॉब्लम फेस करना पड़ा मैं सारा एक स्टेप बाय स्टेप, एक भी स्टेप मिस नहीं किया हूँ। जो भी एरर था, जो भी प्रोसेस था, मैंने सारा सिस्टम पे नोट करके रखा हूँ। आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कह रहा हूँ, अगर स्किप कर देंगे तो कुछ पॉइंट्स आप मिस कर सकते हैं। तो जीरो बैलेंस का खाता अगर खोलना है Airtel Payments bank में तो बिल्कुल वीडियो को स्किप नहीं करिएगा।
तो आइए यहाँ पे थोड़ा सा हम एक कंडीशन जान लेते हैं कि Airtel Payments Bank के पीछे काला राज क्या है, ये हमें जानना ज़रूरी है। काला सच को भी जानना ज़रूरी है, नहीं तो काफ़ी लोग कहते हैं कि भैया यह यह बात हो गया Airtel Payments Bank में खाता खोलने से पहले, या यह हो गया बाद में पैसा कट गया, या थोड़ा सा कंडीशन है वो आप जान लीजिए। देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले मोस्ट इंपॉर्टेंट सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है कि डेबिट कार्ड को लेकर, क्या मुझे डेबिट कार्ड मिलेगा? तो जी हाँ दोस्तों, जो हर बैंक आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड और फिजिकल डेबिट कार्ड देती है, same to same Airtel payments bank में भी आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड और फिजिकल डेबिट कार्ड मिलने वाला है। अब इसमें एक पच्चीस रुपये पर ईयर का एक चार्ज कट रहा है, वो चार्ज डेबिट कार्ड का है या किसका ये कंफर्म नहीं हो पाया, लेकिन पर ईयर आपको पच्चीस रुपये देना पड़ेगा, तो कोई इशू नहीं है। पच्चीस रुपया पर साल हमें देने में कोई आपत्ति नहीं है, कोई इशू नहीं है। इसमें आपको ज़रूरी नहीं है कि एयरटेल का ही सिम हो, आप किसी भी सिम से अपना Airtel Payments Bank में खाता खोल सकते हैं, जैसे जियो, वोडाफोन, जो भी आपका सिम है उससे आप Airtel Payments Bank में खाता खोल सकते हैं। आपको फिजिकल डेबिट कार्ड मंगाते वक्त आपको कुछ चार्जेस लगने वाले हैं, ऐसा नहीं है जो, जो भी फिजिकल डेबिट कार्ड आता है जो हर बैंक लेता है, कोई बैंक आपको इस समय फ्री में फिजिकल डेबिट कार्ड नहीं देगा, लेकिन सबसे सस्ता Airtel Payments Bank आपको फिजिकल डेबिट कार्ड आपके घर पे पहुंचाएगा। कितना चार्ज लगने वाला है पूरी बातें आपको आगे बताने वाला हूं, तो बिल्कुल स्किप मत करिएगा। आइए सबसे उसके बाद जान लेते हैं कि हमारे पास ये जो मैंने स्टेप बताया, ये कंडीशन है इसका, जो भी हिडन चार्जेस वगैरह वो मैंने आपको बता दिया कि चार्जेस क्या होता है, डेबिट कार्ड वगैरह मिलेगा या नहीं। साथ ही आपके पास डॉक्यूमेंट क्या-क्या होना चाहिए, जब भी आप खाता खोलने बैठिएगा तो ये तीन चार डॉक्यूमेंट जो मैं आपको बताऊंगा वो अपने पास रख लीजिएगा। सबसे पहले आपको aadhar card, आप सभी को मालूम है भारत का पहचान, एक तरह से aadhar card हो गया, और दूसरा हमारे पास पैन कार्ड is mandatory. बहुत लोग कह रहे हैं भैया मेरे पास पैन कार्ड नहीं है तो क्या मेरा खाता नहीं खुल पाएगा? बिल्कुल नहीं खुल पाएगा, कोई समझौता इसमें नहीं है। पैन कार्ड is mandatory, अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप इसका खाता का लाभ नहीं उठा पाएंगे। बहुत लोग यूट्यूब पे वीडियो डाल रहे हैं तो वो सब या इस फ्रॉड के तरह से यूज हो रहा है, तो बिल्कुल इस पर इग्नोर करिएगा। विदाउट पैन कार्ड का आप इसमें कोई भी इंडिया में फाइनेंशियल वर्क नहीं कर पाएंगे। आजकल छोटे बच्चे से लेकर बड़ों तक का पैन कार्ड बनना मैंडेटरी हो गया है और हर कोई अपना पैन कार्ड बना रहा है और आप खुद से भी बना सकते हैं, कोई ज़्यादा इसमें रिस्क वगैरह नहीं रहता है। तो बिना पैन कार्ड का आप किसी भी बैंक में, एयरटेल को छोड़िए, आप किसी भी इंडिया के पेमेंट्स बैंक में या अदर कंट्री में भी आप खाता, सेविंग खाता, करंट खाता नहीं खोल पाएंगे। तो PAN card is mandatory, Aadhaar card, PAN card और साथ में आपको aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि केवाईसी होता है, पूरी बातें आपको बताऊंगा। तो aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए और आपके पास aadhar card होना चाहिए। अब आइए आपको इस जो भी हमारा कंडीशन है वो मैंने कंप्लीट किया। अब आपको डायरेक्ट एप्लीकेशन को ओपन करना है। अब एप्लीकेशन कौन सा है, अब आप अपना मोबाइल खोल लीजिए और जो जो मैं स्टेप बता रहा हूँ वैसे आपको करना है। सबसे पहले आपको अपने गूगल प्ले स्टोर में जाना है। गूगल प्ले स्टोर सबके मोबाइल में रहता है, वहाँ पे जाके आपको सर्च करना है एयरटेल thanks app. आप जैसे ही आप एयरटेल thanks app, मैंने यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप नोट करके रखा है, बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा कि सर बता रहे हैं कुछ और, मोबाइल में कुछ और हो, बिल्कुल एक भी स्टेप मिस नहीं होगा। मैंने दसनों बार ट्राई किया है, आप बस सुनते जाइए।
आपको क्या करना है कि एयरटेल प्ले स्टोर पे जाना है और एयरटेल thanks app download कर लेना है। आप जैसे एयरटेल thanks app download करेंगे, आपके पास एक इंटरफेस आ जाएगा जिस पर आपको एक लॉगिन पेज खुल के आएगा। अब लॉगिन पेज क्या होता है, वहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होता है। अब मोबाइल नंबर कौन सा डालेंगे ये भी एक सोचने वाली बात है। तो आपको जो भी अकाउंट में अपने Airtel Payments Bank में मोबाइल नंबर लिंक करना है, वही मोबाइल नंबर वहाँ पे दर्ज करिएगा। ऐसा नहीं है कि ओटीपी किसी और पे ले ले और मैसेज किसी और पे ले, ऐसा बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। जो नंबर वहाँ पे ऐड होगा वही आपके रजिस्टर्ड खाते में यानी Airtel Payments Bank के खाते में दर्ज होगा, ठीक है। दूसरा नंबर पे आपके जैसे ही आप मोबाइल नंबर डालेंगे, उस प्रोसीड करेंगे तो आपके उसी नंबर पे चार डिजिट का एक ओटीपी जाएगा। चार या छः डिजिट का हो सकता है, कोई अपडेट हो सकता है। तो जितने भी अंक का ओटीपी जाए उस सेक्शन में, ओटीपी वाले सेक्शन में आपको वहाँ पे दर्ज करना पड़ेगा। जैसे ही आप वहाँ पे ओटीपी दर्ज कर देंगे, आपके पास Airtel payment Airtel thanks app का या पेमेंट्स बैंक का बोल सकते हैं आप, एक पूरा फाइनल होम पेज खुल के आ जाएगा। अब उस जो भी होम पेज आएगा हमारे पास एयरटेल के सारे फंक्शन उसमें खुल के आ जाएंगे। उसमें आपको और एक वॉलेट रहेगा आपका और जस्ट ऊपर ही रहेगा दाहिने साइड में सेवन परसेंट करके रहेगा, जिस पे लिखा रहेगा earn seven percent interest on saving account. तो उस पर लिखा रहेगा, आप खुद पढ़ लीजिएगा, मैं स्क्रीनशॉट भी शो कराते जाऊंगा ताकि आप लोगों को कोई दिक्कत ना हो। तो उस पर आपको ओपन सेवन परसेंट वाले जो सेवन परसेंट इंटरेस्ट आप सेविंग अकाउंट लिखा रहेगा उस पर आपको क्लिक करना है। वहाँ पे click here open saving account लिखा रहता है तो उस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आपके पास वहाँ पे एक आ जाएगा इंस्ट्रक्शन, यानी कि एक इंस्ट्रक्शन देगा अकाउंट खोलने से पहले आपको क्या-क्या बातें ध्यान रखनी है। एक पेज खुल के आएगा, वहाँ पे आपको हर चीज़ बता के रखेगा। जैसे इंस्ट्रक्शन में आपको दे देगा कि जीरो बैलेंस अकाउंट खुलने वाला है, कोई मिनिमम चार्ज नहीं रहेगा, आपको आधार और पैन रखना पड़ेगा। और ठीक है, सारा कंडीशन देखने के बाद आपको वहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल जाएगा open free zero balance account, ठीक है। अब उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे आप zero balance free zero balance account पे आप क्लिक कर देंगे तो आपके पास एक फाइनल स्टेप आ जाएगा जिसमें आपको आधार और पैन नंबर वहाँ पे डालना होगा। तो मैं पहले भी आपको बता दिया हूँ कि आपको आधार और पैन मैंडेटरी है, तो पहले नंबर पे आधार लिखा रहेगा और दूसरे पे पैन रहेगा, दोनों चीज़ वहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। उसके बाद जस्ट उसके नीचे टर्म्स एंड कंडीशन लिखा रहेगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आपको टर्म्स एंड कंडीशन पे आप क्लिक कर देंगे, आपका सेल्फ वेरिफिकेशन होगा, यानी कि आप खुद को वो कैमरा खुल ही जाएगा। जैसे आप प्रोसीड करेंगे आधार पैन डाल के, उसके बाद आपका फ्रंट मोबाइल का फ्रंट कैमरा ऑटोमेटिक ओपन हो जाएगा, जिसमें आपका फेस का वेरिफिकेशन होगा और आपको वहाँ पे कुछ बोलते रहना है, तब ऑटोमेटिक जाके आपका केवाईसी से मैच करके आपका पूरा डिटेल खुल के आ जाएगा, जिसे हम सी केवाईसी या ई केवाईसी जो भी आप बोल सकते हैं वो खुल जाएगा। जैसे ही आप, आपका कैमरा जब खुलेगा और जब आपका फ़ोटो कैप्चर करेगा तो सब ऑटोमेटिक वो फैच कर लेगा आपका पूरा डाटा, नाम, ईमेल आईडी, बाप का नाम, गांव का नाम, जो भी आपके आधार पे एड्रेस केवाईसी होता है वह सारा चीज़ वहाँ पे शो कर देगा। ए टू जेड आपका जो भी आधार में डाटा रहेगा वो ऑटोमेटिक शो कर देगा। उसके बाद सारा जो केवाईसी आपका जब शो कर देगा तो उसके जस्ट नीचे आपको दे देगा फिल डिटेल्स, यानी कि कुछ डिटेल्स आपको मैनुअली फिल करना होता है। जैसे कि हम क्या कर रहे हैं, हमारा इनकम क्या है, हम एजुके स्टूडेंट हैं या व्यापारी हैं, हम शॉप चलाते हैं या नहीं, तो कुछ इस तरह का आएगा। थोड़ा सा मैं आपको, मैंने जो यहाँ पर नोट करके रखा है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। जैसे आपका इनकम पूछेगा कि आप इनकम कितना करते हो, तो दो से ढाई लाख पर ईयर जो होगा आप डाल सकते हैं। बिजनेस में क्या कर सकते हैं वो डाल सकते हैं। ईमेल आईडी आपका क्या है, ईमेल आईडी वही डालिएगा जो आपको अकाउंट में ऐड कराना है, ठीक है। आप डिसेबिलिटी हैं, विकलांग हैं या नहीं है, तो वो शायद नॉर्मल ऑप्शनल है, वो आप सेलेक्ट करिए या ना करिए। नॉमिनी जरूर ऐड करिएगा ताकि आपके जाने वगैरह के बाद आपके जो अकाउंट है उसका देख रेख आपके फैमिली में कोई कर सके। तो उस केस में नॉमिनी ऐड करना मैंडेटरी है। नॉमिनी का एड्रेस वहाँ पे डालिएगा, नॉमिनी का डीओबी डालिएगा, नॉमिनी का कॉलम सही सही भरिएगा, नहीं तो फिर बाद में दिक्कत हो सकता है, ठीक है। नॉमिनी का एड्रेस हो गया, नॉमिनी, उसके बाद जस्ट नॉमिनी का एड्रेस डाल, नॉमिनी का नाम वगैरह डालने के बाद आपको सेलेक्ट करने करेगा कि जो एक खाता धारक है उसी एड्रेस पे नॉमिनी रहता है, तो आपको वहाँ पे एक चेक बॉक्स का ऑप्शन मिलेगा। तो आप जब चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो आपका नॉमिनी का डिटेल एड्रेस ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। इसके बाद जैसे आप ये सारा चीज़ फिल कर लोगे, प्रोसीड करोगे, तो अब आपके पास आ जाएगा एक बैलेंस प्रोसेस, यानी बैलेंस प्रोसेस बोल सकते हैं या फंडिंग पेज बोल सकते हैं। यानी कि आपको अपने अकाउंट में एक रुपया, दस रुपया, पचास रुपया, सौ, मतलब मिनिमम एक रुपया आपको अपने खाते में तुरंत ऐड करना होगा, जिससे आपका खाता एक्टिव होगा। अगर आप एक रुपया या दस रुपया, मतलब मिनिमम एक रुपया करना होता है, अगर टेस्टिंग है तो आप एक रुपया करके टेस्ट कर सकते हैं। जब तक आप एक रुपया का ट्रांजैक्शन नहीं करेंगे आपका खाता बिल्कुल एक्टिव नहीं होगा और इनएक्टिव रहेगा, आप लेन देन नहीं कर पाएंगे। तो एक पेज खुल के आएगा जिसमें आपको अमाउंट पूछेगा। अमाउंट में आप अपना एक रुपया डाल के PhonePe, Google Pay, debit card, internet banking, दूसरे किसी बैंक अकाउंट से वहाँ पे एक रुपया ऐड करिएगा। अब जैसे ही आप एक रुपया ऐड कर देंगे आपका अकाउंट में एक रुपया चला जाएगा और 24 से 48 घंटे में वेरिफिकेशन हो करके आपके जो भी ईमेल आईडी है और मोबाइल नंबर पे आपका अकाउंट नंबर और सारा चीज़ आपको मिल जाएगा और लॉगिन करके आप Airtel Payments Bank का पूरी का पूरा लाभ उठा पाएंगे। एक चीज़ और आपको हम बता पाएंगे कि अगर आपका जो आधार पैन डालने के बाद और फेस वेरिफिकेशन जो हुआ है वहाँ पे अगर आपका केवाईसी डिटेल नहीं शो करता है तो आपको एक वीडियो केवाईसी का ऑप्शन वहाँ पे मिल जाएगा, जिसमें आपको एक अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर करके वहाँ पे उस समय Airtel Payments Bank के जो भी कस्टमर केयर हैं वो हमें कॉल करेंगे और वीडियो केवाईसी के माध्यम से हमारा खाता खोलेंगे, जिसमें आपको अपने पास Aadhar card, पैन कार्ड रखना, ओरिजिनल रखिएगा, डुप्लीकेट नहीं, बहुत लोग कॉपी करके रखते हैं तो वो नहीं चलेगा वीडियो केवाईसी में। ओरिजिनल पैन कार्ड और ओरिजिनल aadhar card अपने पास रखना होगा। तो इस तरह का ये केस होता नहीं है, लेकिन रेयर केस में अगर एक आध परसेंट हो जाता है तो आपको वीडियो केवाईसी के माध्यम से आपको अपना खाता खोलना पड़ेगा।
सारा फंडिंग वगैरह करने के बाद चौबीस से अड़तालीस घंटे वेरिफिकेशन होता है और कभी-कभी तो दो तीन घंटे में भी आ जाता है, तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद जैसे आप फंडिंग वगैरह कर लेंगे, चौबीस अड़तालीस घंटे के अंदर आपके मोबाइल नंबर पे, ईमेल आईडी पे आपका खाता खुल जाएगा, अकाउंट नंबर आ जाएगा और आप उसका खाते का लाभ उठा पाएंगे। तो इस तरह दोस्तों आप आसानी से घर बैठे अपना Airtel Payments Bank में खाता खोल सकते हैं बिना किसी भी देरी के और बिना भी कहीं जाए। नहीं, बहुत लोग पहले ब्रांच वगैरह का चक्कर लगाना पड़ता था, अब सारा चीज़ डिजिटली हो गया है, घर बैठे सारा काम करेंगे। Virtual debit card, physical debit card सारा कुछ आप मोबाइल से देख सकते हैं। इसके लिए मैं स्पेशल एक वीडियो बना दूंगा, वैसे नॉर्मल है, उस पर ज़्यादा वीडियो बनाने की जरूरत नहीं है। आप खुद भी जब आपका अकाउंट खुल जाएगा, लॉगिन करेंगे तो आपके पास नीचे डेबिट कार्ड का सेक्शन मिल जाएगा, वहाँ पे आपको फिजिकल और वर्चुअल डेबिट कार्ड का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में यही टॉपिक, यही कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाला था। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।